Hello welcome back everyone, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं पीकेएल का मैच नंबर 41 जो कि Tamil Thalaivas और हरियाणा स्टीलर्स के बीच में खेला जाएगा। दोनों टीम्स के लिए इस मैच में विन पाना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि यहाँ पे लास्ट मैच जो दोनों टीम्स के कितने बुरी तरीके से गए हैं। बेसिकली हरियाणा स्टीलर्स काफी ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग इस मैच में आएंगे अ, अगर आप देखना चाहते हो तो in short ways, because Haryana Steelers का जो लास्ट मैच था वो तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट में बहुत क्लोज आया था और एक पॉइंट से जो है वो मैच हार गए थे। और वहीं पे Tamil Thalaivas की बात करें तो इनका भी जो रिसेंट मैच खेला है वो कहीं ना कहीं जयपुर पिंक पैंथर्स के अगेंस्ट में एक दो पॉइंट का ही डिफरेंस था। I think 25 के आसपास का, 24-25 के डिफरेंस से ये लोग हारे हैं। तो एक दो पॉइंट के डिफरेंस से दोनों टीम्स हार के आ रही हैं। तो उनके लिए इस मैच में जो वो एक दो पॉइंट का डिफरेंस है उसको क-, अ, जो है यहाँ पे अचीव करना और जो है यहाँ पे अदर साइड पे खड़ के आयल पे देखना, ये दोनों टीम्स का टारगेट होने वाला है। क्या कुछ प्लेयर्स हैं और क्या कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकती है टीम्स, ये सारी चीजें मैं आपको वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप करे। और एट the end अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आपको पता है आप लोगों का सपोर्ट मेरे को बहुत ज्यादा जरूरत है, तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जो भी लोग टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हो, फाइनल अपडेट वगैरह आप वहां पे ज्वाइन कर सकते हो। वैसे अभी थोड़ा मेरा जो पर्सनल फॉर्म है वो उतना अच्छा नहीं जा रहा है, तो मैं वो चीज़ आपको यहीं पे ब्रेक डाउन कर देना चाहता हूँ कि मेरा फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा है, तो मेरी टीम्स पे डिपेंड मत क-, किया करो। मैं जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, मैं आपको जो यहाँ पे डेटा प्रोवाइड कर रहा हूँ या जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे बताता हूँ वही चीज़ें मैं अप्लाई करके अपनी भी टीम बनाता हूँ। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं जैसे सोच रहा हूँ वैसे ही आप सोचें। हर कोई डेटा को देख के अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट कर सकता है। आप भी जो है आप अपने हिसाब से इंटरप्रेट कीजिए और ग्रैंड लीग्स में ज्यादा अच्छे से ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, स्टैंडिंग से स्टार्ट करते हैं। स्टैंडिंग अभी फिलहाल के लिए अगर आप देखते हो तो हरियाणा स्टीलर्स छठे पोजीशन पे देखने को मिल रहे हैं। आ, कुल 4 मैचेस इन्होंने खेले हैं और 2 मैचेस इनके हारे हैं, तो अब मतलब 6 मैचेस खेले, 4 जीते, 2 हारे हैं। तो ये अभी तक का इनका जो है फॉर्म रहा है और रिसेंट मैच हार के आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा हरियाणा स्टीलर्स। और, अ, Tamil Thalaivas की बात करें तो इनका फॉर्म थोड़ा उल्टा चल रहा है, 6 मैचेस खेले, 2 जीते हैं, 4 हारे, तो ये उल्टा चल रहा है। ओके, और स्कोर डिफरेंस भी देखो तो माइनस चौबीस पे है और हरियाणा स्टीलर्स का माइनस, अ, सोलह पे है। तो दोनों का जो स्कोर डिफरेंस है, क्योंकि हरियाणा स्टीलर्स जीतने के बावजूद जो मैचेस है वो बहुत क्लोज खेली है, तो उसकी वजह से स्कोर डिफरेंस इनका भी आसपास पहुंच गया है। तो स्कोर डिफरेंस को भी इंप्रूव करना एक, अ, इस मैच में कहीं ना कहीं टीम्स का अचीवमेंट रहेगा। अगर वो भी, अगर एटलीस्ट अगर वो हार जाए भले, लेकिन अगर स्कोर डिफरेंस 1-2 से इंप्रूव हो जाता है तो भी काफी ठीक है। मेरे को लगता है जीतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑफ कोर्स उससे स्ट-, स्टैंडिंग्स जो है वो सॉलिड, सॉलिड होती हैं और ऊपर टॉप 6 में फिनिश करना सब टीम्स का म-, यहाँ पे जो है टारगेट रहता है। तो क्या हरियाणा स्टीलर्स जो है वो टॉप 6 के अंदर बने रहेंगे या नीचे पुश हो जाएंगे, क्योंकि अगर वो हारते हैं तो फिर जो है यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स और पटना और जो है यहाँ पे दबंग दिल्ली आज के मैच में खेलेगी तो वो ऊपर जा सकती है। तो बेसिकली आज बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन आपको देखने को लीडर, लीडर बोर्ड में मिल सकता है। स्टार्टिंग सेवन डिस्कस कर लेते हैं तमिल तलाईवास की क्या हो सकती है। मेरे को लगता है इस मैच में नरेंद्र कंडोला को वापस लाना चाहिए और लास्ट मैच में एक्चुअल रीजन कोई इंजरी और या ऐसा कुछ नहीं था, टीम को कुछ अलग तरीके से चला के देखना चाहते थे अशन कुमार, तो वो उन्होंने किया और मेरे को लगता है उसमें से एक दो प्लेयर निकले भी हैं, तो आई थिंक वो सक्सेसफुल रहा, जो भी किया वो सक्सेसफुल था, क्योंकि जयपुर जैसी टीम को जो डिफेंडिंग चैंपियंस हैं उनको आपने 25 पॉइंट के अंदर सिमट के रखा और वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि काफी क्लोज भी आया था मैच, ऐसा नहीं कि वो वन साइडेड जो यहाँ पे चले गया, काफी क्लोज आया था, लेकिन एट द एंड जो है थोड़ा आप कह सकते हो वो जो एक्सपीरियंस है वो ओवरकम कर गया और वो एक दो पॉइंट में जो डिफरेंस आना था वो क्रिएट हो गया। बाकी मेरे को लगता है नरेंद्र को लाना चाहिए, लेफ्ट साइड से रेडिंग करते हैं और टीम के लीड रेडर है, इनको लाने के बाद टीम जो है ज्यादा स्ट्रांग नजर आएगी ऑन पेपर, तो एटलीस्ट अभी मेरे को लगता है नरेंद्र वापस आ जाएंगे। इनकी जगह लास्ट मैच में आई थिंक एक लक्ष्मणन करके बेंच पे प्लेयर आपको दिखेगा, वो खिलाया था, लेकिन उनको भी जल्दी बाहर कर दिया था, 12-13 मिनट के आसपास में उनको खिला के बाहर कर दिया और उनकी जगह जो है पे अजिंक्य पवार को लाए थे। और मेरे को लगता है स्टार्टिंग सेवन में चांस मिलना अजिंक्य पवार को थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जरूर वो सब्सटीट्यूट आएंगे, वो सब्सटीट्यूट आएंगे और डेफिनेटली आएंगे, भले एक दो पॉइंट लाए लेकिन वो डेफिनेटली सब्सटीट्यूट आएंगे। तो आप अगर ग्रैंड लीग में रिस्क लेना चाहते हो, क्योंकि अजित पवार एक ऐसा प्लेयर है जो डू और डाई रेड में बिना कोई जो है यहाँ पे हेजिटेशन वो जाते हैं, पॉइंट्स कभी-कभी लाते हैं कभी नहीं लाते, सुपर टैकल सिचुएशंस में बहुत अच्छा करते हैं क्योंकि उनके पास स्पीड बहुत अच्छी है, पेस बहुत अच्छी है और एकदम से एक्सेलरेट करते हैं और उसको जो है आगे की डिफेंस उतनी अच्छी तरीके से वो हैंडल नहीं कर पाते, जो डिफेंस को हलाने, जो मतलब कह सकते हो कि यहाँ पे बांटने वाला जो काम है वो काफी अच्छी तरीके से करता है। तो उस सिनेरियोस में जो है अजित, जो अजिंक्य पवार है वो अच्छा कर लेते हैं, तो उनको जरूर आप ध्यान में रखिएगा। आप अपने कॉम्बिनेशन में ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन में जरूर ट्राई कीजिएगा जब बेंच पे दिख जाए तो। नरेंद्र मेरे को लगता है जैसे बोला कि स्टार्ट कर सकते हैं। जो दूसरे रेडर्स हैं उसमें हिमांशु नरवाल, ये इनकी फाइंड रहा है, ये जो है यहाँ पे युवा कबड्डी से निकल के आया और मेरे को लगता है टीम के पास एक जो सबसे ज्यादा बुरी चीज लग रही है मेरे को तमिल तलाईवास को आगे चल के, हो सकता है प्लेऑफ तक रीच हो जाए, अभी तो मुश्किल लग रहा है, लेकिन स्टिल मान लो अभी बहुत लंबा सीजन है और वहां पे जाके प्लेऑफ रीच भी हो जाते हैं, तो आगे जो टीम्स बचेंगी वो भी अपने लीग में जो है यहाँ पे बेहतर करके आई होंगी और वो सबसे बेहतर वहां पे परफॉर्म करेंगी अपना, तो इनके जो लेफ्ट रेडिंग डिपेंडेंसी है वो मेरे को लगता है इनको लेके डूब जाएगी कहीं ना कहीं, क्योंकि लास्ट सीजन यही हुआ था और जो सेमीफाइनल में जो ये लोग हारे थे तो वही चीज था कि लेफ्ट रेडिंग बहुत ज्यादा थी और राइट कॉर्नर और एक लेफ्ट कवर अगर अच्छा मिल गया आगे तो भाई जीतना मुश्किल है, मुश्किल क्या इम्पॉसिबल है लगभग। तो हिमांशु नरवाल भी लेफ्ट रेडर है और नरेंद्र कंडोला लेफ्ट रेडर है, अजिंक्य पवार, जो तीन टीम के सबसे बेस्ट रेडिंग यूनिट साबित हो रहे हैं वो लोग लेफ्ट रेडर्स हैं। तो लेफ्ट रेडिंग कहीं ना कहीं मेरे को लगता है ज्यादा डिपेंडेंट है, तो लेफ्ट साइड ज्यादा भारी लग रहा है, तो लेफ्ट साइड की रेडिंग ज्यादा हैवी है, तो ये चीज कहीं ना कहीं तमिल तलाईवास को हो सकता है बैकफायर करेगी आगे चल के। फिलहाल के लिए तो हिमांशु दो मैचेस खेले, एक में सब्सटीट्यूट आए थे, लास्ट मैच में स्टार्ट कराया, दोनों मैच में अच्छा करके आ रहे हैं। सुपर टेन अभी तक कोई नहीं लगाया, लेकिन स्टिल फॉर्म देख के लग रहा है कि ये बंदा आगे चल के बड़ा करेगा। तो नरेंद्र भी ऐसे ही निकले थे, ये भी जो है यहाँ पे खेलो इंडिया गेम से निकले थे और हल्का जो है यहाँ पे स्टार्टिंग सीजन में कुछ बेंच से लाके परफॉर्मेंस दिया था। उसके बाद जब स्टार्टिंग करने का मौका मिला तो ये सुपर टेंस लगाते गए। तो वैसा ही हिमांशु नरवाल मेरे को लगता है फुटवर्क अच्छा है, काफी अच्छे कद के भी हैं, तो मेरे को लगता है टच पॉइंट्स भी आ सकते हैं, बोनस भी ला सकते हैं। लास्ट मैच में पूरे के पूरे जो आठ पॉइंट निकाले टच पॉइंट्स थे, पूरे टच पॉइंट्स थे, तो टच पॉइंट्स में बहुत अच्छा जाता है बंदा। सीवीसी ऑप्शन के लिए बेस्ट ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हो। ओके, हिमांशु को ट्राई किया जा रहा है। हिमांशु एक एक्स्ट्रा डिफेंडर के तौर पे रोल करते हैं, ये थोड़ी बहुत रेडिंग कर सकते हैं। हाँ, रेडिंग जाते हैं तो बोनस वगैरह भी ये ला सकते हैं, क्योंकि कद लंबा है तो बोनस के लिए अटेम्प्ट करते हैं, बोनस लेके आ जाते हैं। बाकी ये डू और डाई और ये सिनेरियो में नहीं जाते, ठीक है। तो कभी जब मान लो किल करना है टाइम को तो वैसे सिनेरियो में भेज देते हैं, तो वैसा तो थर्ड रेडर की हल्की जो भूमिका होती है वो निभा लेते हैं और साथ ही साथ फिफ्थ डिफेंडर की भूमिका अच्छी तरीके से निभाते हैं और लेफ्ट इन लेफ्ट इन में खड़े रहते हैं तो वहां से एंकल होल्ड वगैरह ये सारी चीजें अच्छे करते हैं जब बोनस का अटेम्प्ट आगे वाले रेडर्स करते हैं। लास्ट मैच में जो अर्जुन देशवाल थे उनको एक दो बार इन्होंने ऐसे ही टैकल किया था। तो ये इनकी रेडिंग यूनिट है। डिफेंस की बात करते हैं तो लास्ट मैच में चेंज किया, आशीष को लाया मोहित की जगह। मोहित खर्ब करके एक प्लेयर है, लेफ्ट कवर पे खेला करते थे, अगर आप लास्ट मैच का प्रीव्यू देखे तो पता चलेगा। उनको हटा के आशीष को लाया। आशीष को लाके भी कोई बहुत बड़ा चेंज, रेवोल्यूशनरी चेंज तो नहीं कहूंगा, लेकिन स्टिल टीम का जो बैलेंस है वो मेरे को लगा काफी ठीक खेला था लास्ट मैच में। तो वो जो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करने वाला, जैसे कि अभिषेक ने चार सक्सेसफुल टैकल किए, तो वो चार सक्सेसफुल टैकल ऐसे नहीं हो जाते, इन्होंने चेन में जाके उनको असिस्ट किया। और अभिषेक का ज्यादा अप्रोच, मतलब ज्यादा एक चीज उनके साथ दिक्कत होती है कि वो डैश मारते मारते खुद भी बाहर चले जाते हैं, क्योंकि भारी भरकम प्लेयर है तो रोक नहीं पाते, तो वो भी खुद बाहर चले जाते हैं। तो उनके पैर को जो है मैट पे बनाए रखना, ये सारी चीजें जो है आशीष ने काफी ठीक तरीके से हैंडल किया था। हाँ, अभी आ, पहला ही मैच था तो मे बी कॉम्बिनेशन उतना अच्छा नहीं बना, लेकिन आगे चल के धीरे धीरे जो है यहाँ पे हो सकता है अच्छा कॉम्बिनेशन बने। तो मेरे को लगता है ये कवर की जोड़ी खेल सकती है, लेफ्ट कवर पे आशीष, राइट कवर पे अभिषेक। अभिषेक लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, जो कि बहुत रेयर सिनेरियोस में देखने को मिलता है। अभिषेक जो है बहुत ज्यादा फील्ड टैकल्स करते हैं, बहुत ज्यादा जो है पॉइंट्स लीक्स करते हैं। तो आगे अगर राइट रेडर्स अच्छे होते हैं तो यहाँ पे जो अभिषेक है वो बहुत ज्यादा गिफ्ट में पॉइंट दे देते हैं। तो हो सकता है इस बार जो सांता क्लॉस बन के आगे वाले प्लेयर्स को सबके सब पॉइंट्स देते जाए, तो पॉसिबिलिटी है इसकी भी। तो देखना आगे वाले राइट रेडर आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे और मैं आगे समझाऊंगा कि क्या कुछ चीजें हैं। आ, सागर राठी और साहिल गुलिया ये कॉर्नर है। सागर को वापस आना चाहिए। लास्ट मैच में आमिर हुसैन बस्तामी को खिलाया था और टीम के कैप्टन को ही बाहर कर दिया था, साहिल कैप्टन बने थे, ठीक है। अब मेरे को लगता है वो चेंज वापस करना चाहिए, सागर को लाना चाहिए राइट कॉर्नर पे। हाँ, सागर का सीजन थोड़ा ठंडा गया है और जितना इनका नाम है, जिस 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 लेगेसी को ये जो है यहाँ पे कैरी करते हैं वो नहीं जो है इस सीजन रिफ्लेक्ट कर पाए अपने स्टैट्स पे, लेकिन स्टिल टीम के कैप्टन और काफी ठीक किया, ऐसा नहीं कि बहुत बुरा कुछ कर रहा है, माइनस में कुछ नहीं जा रहा, प्लस में ही है, लेकिन स्टिल मेरे को लगता है उतना ज्यादा जो है परफॉर्मेंस हमें जितना एक्सपेक्टेड था उतना नहीं देखने को मिला, तो वो कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटिंग था क्या जो कोच के लिए। तो हो सकता है एक दो चेंज करके देखे, लेकिन आमिर हुसैन बस्तामी एक टैकल अटेम्प्ट तक नहीं किया उन्होंने, पूरा मैच खेला, एक टैकल अटेम्प्ट तक नहीं किया, तो मेरे को लगता है वो कहीं ना कहीं इस बार हो सकता है बैकफायर करे, तो वापस लाना चाहिए सागर राठी को और साथ ही साथ साहिल गुलिया। ये कॉम्बिनेशन अच्छा है, साहिल अपना काम अच्छा कर रहा है, वो अपना तीन चार दो चार वाला जो एवरेज है वो मेंटेन कर रहे हैं, वो ऐसा कोई बूम वाला बड़ा परफॉर्मेंस हाई फाई वाला तो नहीं कर रहे, लेकिन बीच बीच में कहीं पे एक दो मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर भी जाते हैं। पटना के अगेंस्ट में बहुत बुरा खेले थे, पूरी की पूरी टीम बहुत बुरा खेली थी, वहां पे तो बड़े स्कोर डिफरेंस से हारे थे लोग, बड़ा स्कोर डिफरेंस मेरे को लगता है वहीं पे क्रिएट हो गया था। तो ये जो है यहाँ पे इनकी स्टार्टिंग सेवन है। सब्स्टिट्यूट्स में देखो तो यहाँ पे आपको जतिन पोगाट दिखेंगे। जतिन पोगाट बहुत अच्छा प्लेयर है, इनकी फुटवर्क, फुट मूवमेंट और ये सारी चीजें मेरे को अच्छी लगती हैं, लेकिन अभी प्लेयर के ऊपर काम बहुत करना बाकी है। पवन सहरावत भी जब नए नए आए थे तो उनका फुट मूवमेंट अच्छा था, लेकिन प्लेयर को गुड से ग्रेट बनने में बहुत बड़ा, बहुत लंबा जर्नी तय करना पड़ता है। तो ऐसे कुछ प्लेयर्स हैं जो इस सीजन मेरे को बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव लग रहे हैं। मैं उनका आ, उनके उन प्लेयर्स में से नाम बता देता हूँ आपको। नितिन कुमार धनकर जो आपको बंगाल वॉरियर्स में देखने को मिल जाते हैं, और संदीप कुमार जो पटना पायरेट्स में है, और सुधाकर एम वो भी पटना पायरेट्स में आपको दिखते हैं। यहाँ पे जतिन पोगाट है या इवान हिमांशु नरवाल आप मान लीजिए, तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो बहुत ही अच्छा करते हैं। और आकाश शिंदे जो आप इवन लास्ट लास्ट सीजन उन्होंने अपने आप को एस्टेब्लिश भी कर कर दिया है पुनेरी पलटन के प्लेयर। तो ऐसे कुछ प्लेयर्स हैं जिन्होंने अच्छा किया है। और सुरेंद्र गिल, सुरेंद्र गिल उन प्लेयर्स में से हैं जिनका आप जैसे अभी रिसेंट में एक आईपीएल में जो हंगामा चल रहा था कि हाँ फॉरेन प्लेयर्स को इतना पैसा मिल रहा है लेकिन अपने प्लेयर्स को जो अपना यहाँ पे रिंकू है उनको पैसा नहीं मिल रहा, तो वैसा ही कुछ मेरे को लगता है सुरेंद्र गिल के लिए। सुरेंद्र गिल को पैसा कम मिलता है लेकिन टीम के लीड रेडर वही है यूपी के। अगर आप स्टैट्स उठा के लास्ट सीजन देखो, उससे पहले वाला सीजन देखो, इवन इस सीजन भी देखो, तो उन्होंने जितना काम किया उतना किसी और रेडर ने उस टीम के लिए नहीं किया। लेकिन स्टिल क्या पता, अभी यही चीज है यार, जैसे चल रहा है तो बहुत बुरा लगता है। ऐसे कुछ प्लेयर्स हैं उनमें से मेरे को लगता है जतिन पोगाट, उनमें एक नया नया नाम जुड़ रहा है जो आगे चल के मे भी अच्छा बनेगा। इनके ऊपर काम कोच को काफी अच्छी तरीके से करना पड़ेगा। लक्ष्मणन लास्ट मैच में खेले थे, राइट साइड से रेड करते हैं ये और जतिन दोनों राइट साइड वाले रेडर्स हैं, तो टीम में वैरायटी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। लेकिन यहाँ पे जतिन को अगर स्टार्ट मिला तो हो सकता है कुछ अच्छा करे, लेकिन अभी तक तो बेंच से ही लाया जा रहा है। हिमांशु सिंह हैं, आमिर हुसैन बस्तामी हैं, अजिंक्य पवार, अजिंक्य पवार डेफिनेटली आएंगे, ये लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड से रीडिंग करते हैं, मोहित खर्ब और साथ ही साथ नितेश कुमार। तो ये कुछ है ऑप्शंस, बहुत टाइम मैंने इन पे लगा दिया। ये विशाल चाहल और ये सारे प्लेयर्स, विशाल चाहल बहुत अच्छा प्लेयर है, Vishal Chahal also right side से रेड कर सकता है, युवा कबड्डी खेल चुका है, बड़ा प्लेयर है, बड़ा नाम है युवा कबड्डी में, और उनको हायर किया है तो कहीं ना कहीं चांस तो मिलेगा, अभी नहीं तो आगे चल के मिलेगा। हिमांशु भी ऐसे ही निकले, हिमांशु नरवाल, तो बेसिकली वो कहीं नाम उनका था नहीं, अचानक से उन्होंने खिलाया और वो जो है उन्होंने पॉइंट लेना शुरू कर दिया है दो मैच खिला के। तो स्टार्टिंग सेवन अभी हरियाणा स्टीलर्स की बात कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे मेरे को लगता है इस टीम में कोई भी आपको ऐसा बड़ा नाम नहीं दिख रहा, कोई भी नाम, चाहे वो आप अभी तो स्टार्टिंग सेवन में तो सिद्धार्थ भी हट गए, तो आप देखो इस इस टीम को, आप क्या कह सकते हो कि ये टीम जो यहाँ पे बड़े बड़े टीम्स को चैलेंज कर सकते हैं। पुनेरी पल्टन को चैलेंज किया, बंगाल वॉरियर्स को चैलेंज किया, यू मुंबा, सारी टीम्स को चैलेंज कर सकते हैं। इनके पास कैलिबर है, इनके पास वो पोटेंशियल है, क्योंकि टीम एज अ यूनिट बहुत अच्छा खेलती है। एक दूसरे को सभी प्लेयर्स कॉम्प्लीमेंट अच्छे से करते हैं, एक दूसरे को अच्छे से असिस्ट करते हैं और टैकल्स में बहुत ज्यादा जो है यहाँ पे फेल टैकल्स नहीं करते। तो इनका एटलीस्ट हर मैच में आप उठा के देखो तो डिफेंस में इनका लगभग लगता है कि 50% के आसपास का स्ट्राइक रेट रहता ही रहता है, बेयर मिनिमम 50% ये रखते हैं, उससे ज्यादा ही रहता है। इंप्रूव्ड मैच एक, एक आधा मैच में आपको साठ साठ परसेंट का भी इनका स्ट्राइक रेट दिखेगा, अच्छा करते हैं। शिवम पटारे अभी इनके लीड रेडर है, जब से सिद्धार्थ हट गए तो उसके बाद से अभी शिवम पटारे को इन लोगों ने लीड रोल दे दिया है, लगभग वो लीड रोल में निभा रहे हैं। और ये और विनय ये स्विच करते रहते हैं, कोई भी एक ज्यादा रेड करेगा उसके बाद सेकंड रेडर कोई भी खेलेगा। तो दोनों रेडर आप मान के चलो कि लीड रेडर है टीम के, दो रेडर मिला के एक रेडर का काम कर रहे हैं। एक जो है लेफ्ट साइड से रेड करता है, एक राइट साइड से रेड करता है। तो टीम को वो जो बैलेंस चाहिए था दोनों साइड के लिए वो मिल गया। मेरे को लगता है विनय शिवम पटारे फाइनल तक पूरा टीम के लीड रेडर बने रहेंगे। और दोनों के पास विनय तो अपना जो है काम करते ही हैं, वो तो अपना हल्का जो पाँच छः आठ वाला पॉइंट आठ पॉइंट वाला जो रोल रहता है वो तो करते ही हैं। शिवम को चाहिए कि वो ज्यादा अच्छा करे और अगर अच्छा करते हैं तो इन फ्यूचर उनका भी ब्राइट है। तो जरूर ये भी प्लेयर है जो वो उन कुछ प्लेयर्स के नाम में जो जुड़ रहा है नाम, उनमें ये भी जो है यहाँ पे शामिल आप कर सकते हो। अच्छा किया है लास्ट दो तीन मैचेस में, दो मैचेस में एटलीस्ट इनको स्टार्ट मिला है, अच्छा किया है, एक सुपर टेन लगा चुके हैं ऑलरेडी। और उसके बाद यहाँ पे Ashish Narwal as a third raider, और जो आप हिमांशु से आ, मैंने बोला लेफ्ट इन में खड़े रहते हैं, एंकल वगैरह के लिए जाते हैं, और साथ ही साथ ये एंकल पे नहीं जाते ज्यादा, इनका काम रहता है जब आगे वाला रेडर, मान लो अभी ये लेफ्ट इन में खड़े हैं, लेफ्ट साइड से जो रेडर आके कॉर्नर पे, लेफ्ट कॉर्नर पे जब चार्ज करेगा टच के लिए, लॉबी यूज करके जब वो एस्केप करने की कोशिश करेगा, तो वैसे सिनेरियो में ये क्या करते हैं कि ये जो एंकल है उस पर डाइव मारते हैं, ये डाइव मार के उनका मोमेंटम तोड़ के जो है ये टैकल करते हैं। तो ये एंकल होल्ड के लिए ज्यादा नहीं जाते, तो इनका स्पेशलिटी ये है। और ये टैकल्स में तो आते ही हैं, साथ ही साथ रेड में कभी-कभी बीच में जरूरत पड़ती है तो एक दो रेड पॉइंट भी निकाल लाते हैं, ज्यादा रेड में नहीं, ज्यादा डिफेंस में काम करते हैं। जयदीप दहिया, मोहित नांदल टीम के को कैप्टन्स, और मेरे को लगता है जोड़ी बहुत अच्छी है। और मेरे को लगता है इसका एक बहुत बड़ा श्रेय जाता है मनप्रीत पाजी को, जो कैप इनके कोच है। और जब भी कोई भी टीम वो चाहे वो कहीं पे भी कोच करे, कवर्स पे वो बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। और जैसे सुनील परवेश को उन्होंने बनाया था, वैसे ही जयदीप और मोहित को उन्होंने बना दिया है, बना ही दिया है लगभग आप बोलो, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करते हैं। अपर बॉडी एक बंदा पकड़ता है, लोअर बॉडी एक बंदा, जो टिपिकल मनप्रीत का जो कोचिंग है वो पूरा पूरा इन दोनों के अंदर रिफ्लेक्ट होता है। और दोनों अपने आप में एक अच्छे प्लेयर्स हैं। इनमें से सोलो टैकल लास्ट मैच में या पुराने जो भी मैचेस हैं उसमें उठा के देखो तो मोहित ने बहुत अच्छे किए। बंदा अकेला जाता है, किसी और की जरूरत ही नहीं है, रिक्वायरमेंट ही नहीं है सपोर्ट की, ये जाता है अकेला डैश मार के आ जाता है और अकेला जो है यहाँ पे काफी है। जित, जि, जितना चाहे वो हेवी रेडर हो, जितना चाहे वो बल्कि रेडर हो, उसको अकेला जाके डैश मार सकता है। तो ये है जयदीप, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत उनको असिस्टेंस चाहिए होता है कॉर्नर पे। कॉर्नर अगर थोड़ा इनिशिएट करे या मान लो ये डैश के लिए जाए तो उनको पीछे से एटलीस्ट जो यहाँ पे एंकल वगैरह पकड़ के थोड़ा बहुत असिस्ट करना पड़ता है। तो जयदीप को थोड़ा वो रॉ, जो रॉ फोर्स है वो मतलब वो नहीं है, तो बेसिकली उनको जो है यहाँ पे वो चाहिए होता है। ओके, और अगर कॉर्नर्स की बात करें तो इतना बड़ा नाम नहीं है। अगेन राहुल सेतपाल और मोहित खालर दोनों यू मुंबा के थे लास्ट सीजन और अभी जो इनको लिया गया और ठीक ठाक कर रहे हैं, ऐसा बहुत बुरा तो कुछ नहीं किया और बीच बीच में कहीं पे अच्छा परफॉर्मेंस आ जाता है। बाकी जो है ये यहाँ पे ठंडा जाता है, एक अच्छा परफॉर्मेंस आता है उसके बाद फिर एक दो मैच और ठंडा जाता है, देन उसके बाद फिर आ सकता है। तो ये छह मैचेस का इनका टोटल स्टोरी रहा है। सब्सटीट्यूट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे के प्रपंजन, टीम के सीनियर मोस्ट रेडर, सबसे ज्यादा अगर किसी के पास एक्सपीरियंस है प्रो कबड्डी खेलने का तो प्रपंजन के पास है इस टीम में, ठीक है। उसके बाद हर्ष है, हर्ष जो है यहाँ पे मेरे को लगता है लेफ्ट कवर पे एक अच्छा बैकअप ऑप्शन है। और नवीन कुंडू लेफ्ट कॉर्नर, मैं हमेशा इनकी तारीफ कर रहा हूँ, जरूर इनके ऊपर नजर बनाए रखिए, आगे चल के कभी भी इनको चांस मिल सकता है मोहित की जगह और उस टाइम पे अच्छा करेंगे। और न, यहाँ पे मोनू हुड्डा हैं, विशाल टाटे हैं, उसके अलावा यहाँ पे सनी सहरावत, सनी सहरावत लास्ट सीजन अच्छा कर चुके हैं, हेड टू हेड मैचेस में आप देखिएगा अच्छा कर चुके हैं। और उसके अलावा घनश्याम यहाँ पे जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। रेस्ट ऑफ the squad ये रहेगा, चंद्रन रंजीत अभी फिलहाल के लिए इंजर्ड है, हसन बालबुल आई थिंक टीम के साथ जुड़ चुके हैं, खिलाएंगे या नहीं ये देखने वाली बात है, टीम के साथ ही हैं ये वैसे तो। और सिद्धार्थ देसाई भी फिलहाल के लिए टीम के साथ हैं, लेकिन इनको अभी जो है वो टॉप 14 के अंदर नहीं जगह मिल पा रही है। तेजस पाटिल रिप्लेसमेंट के तौर पे साइन किए गए, वो भी अभी टीम के साथ हैं, क्या वो आपको बेंच पे दिखेंगे, देखने वाली बात है। एक मैच में तो बेंच पे दिखे थे लेकिन यूज नहीं हुआ, अच्छे प्लेयर हैं, दबंग दिल्ली के खेल चुके हैं। नौ मैचेस कुल मिला के हेड टू हेड में खेले गए हैं, दो जीते हैं तमिल तलाईवास ने, चार जीते हैं हरियाणा स्टीलर्स ने, तीन मैचेस टाई हुए हैं, तो काफी टाइट बैटल हमें देखने को मिलता है। हरियाणा स्टीलर्स थोड़ा भारी बड़ा, पड़ा जरूर है, लेकिन तमिल तलाईवास भी इनके अगेंस्ट में अच्छा करते हैं कंपैरेटिवली। तो ये कुछ रिसेंट के हेड टू हेड मैचेस हैं, मैं इनको रिपीट नहीं कर रहा क्योंकि स्टैट्स आपको ज्यादा दिखेंगे नहीं। ये लास्ट सीजन का डेटा है, यहाँ पे दिख जाएगा। ये देखो आप सीजन एट का डेटा है, ये दोनों डेटा है, आप इनमें से थोड़े बहुत आपको प्लेयर्स दिख जाएंगे। इनमें वही नॉर्मल नाम होते हैं, बहुत ज्यादा कुछ जो है न्यूआंसेस नहीं होते, लेकिन लास्ट चार मैचेस से आपको कोई अंदाजा नहीं लगेगा। लेकिन एक हल्का था, हल्का सा जो है अंदाजा लगा जरूर देता हूं कि हाँ ये कुछ प्लेयर आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एटलीस्ट चार मैचेस देख के आपको एक जो एक मिनिमल आइडिया आपको पता चल जाता है कि कौन सा प्लेयर आप मे भी ले सकते हो, चल सकता है। बस यही तो कर सकते हैं हम, इससे ज्यादा तो हम ये नहीं बोल सकते कि हाँ ये डेफिनेटली चलेगा इसको ले लो।
प्रिडिक्शन इसी को कहते हैं, राइट। तो ये चीजें हैं आपके सामने। लास्ट सीजन का ये डेटा है, 2022 11 अक्टूबर और दिसंबर के मैचेस का डेटा है। और इसको इंटरप्रेट करने का मैं ग्लॉसरी आपको बता देता हूँ। ग्लॉसरी आप समझ लीजिए तो आपको खुद ही पढ़ने में इजी हो जाएगा। आरपी यानी रेड पॉइंट, प्लेयर का नाम लिखा है, आरपी यानी रेड पॉइंट, और जो रेड पॉइंट के आगे लिखा है वो एक्चुअल रेड पॉइंट या टीकेएल यानी टैकल, और उसके आगे जो लिखा है वो टैकल पॉइंट्स है। जो ब्रैकेट के अंदर रेड पॉइंट या टैकल पॉइंट्स के बाद में लिखा हुआ है वो जो है फेल्ड अटेम्प्ट्स है, यानी फेल्ड रेड अटेम्प्ट्स है या फेल्ड टैकल अटेम्प्ट्स। उससे आपको माइनस दो और माइनस एक होता है, फेल्ड टैकल पे माइनस एक, माइनस दो रेड पे। तो ये चीजें आपको जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं कैलकुलेट करने में इजी हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने उसको लिखा हुआ। स्टार अगर प्लेयर के नाम के आगे लिखा हुआ है, इसका मतलब है उस मैच में वो प्लेयर बेंच से आया था, सब्स्टिट्यूट आया था और वो परफॉर्म किया था। और अगर दूसरे टीम से खेल के यानी अपोनेंट टीम्स में था, अभी जो है वो इस टीम में है, तो उसका मैंने ब्रैकेट के अंदर वहां पे सामने लिखा भी है कि ये मतलब ये आगे वाली टीम में था, अभी इस सीजन जो इस टीम से खेल रहा है। तो ये है कुछ ऐसा डेटा आपको इंटरप्रेट करना पड़ेगा। हाँ, ब्रैकेट के बाद अगर कोई स्क्वायर वाला सिंबल में एक या दो लिखा हुआ है तो इसका मतलब है सुपर टैकल, एक माने एक सुपर टैकल, दो मानी दो सुपर टैकल। तो ऐसे आपको जो है यहाँ पे इंटरप्रेट करना पड़ेगा। ये सीजन 8 के मैचेस हैं, तो इसको भी आप वैसे ही देख सकते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए, स्क्रीनशॉट वगैरह लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और जब आपको ये है तो ये डेटा आपको जो है यहाँ पे कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो बेसिकली मैं इसलिए बोलता हूँ स्क्रीनशॉट वगैरह लेके रखिएगा, आपके लिए ईजी हो जाएगा थोड़ा बहुत। की मैचअप्स की बात कर लेते हैं। की मैचअप्स क्या है? शिवम पटारे और के प्रपंजन। प्रपंजन के आने के चांसेस तो थोड़े कम हैं, लेकिन आप मान लो शिवम पटारे जो लेफ्ट साइड से रेड करते हैं, तो वो सागर अगर खेले तो सागर, या आमिर हुसैन बस्तामी खेले तो आमिर हुसैन बस्तामी। अभी कौन खेलेगा कहना मुश्किल है, इसलिए मैंने दोनों का नाम डाल दिया। आप चाहे जो भी खेले आप खुद ही देख लेना। इनका फेस ऑफ होगा आशीष जो लेफ्ट कवर पे यहाँ पे देखने को मिले थे लास्ट मैच में, तो उनके साथ। तो सागर और आशीष की जोड़ी क्या इस मैच में शिवम पटारे को रोक पाएगी जो लास्ट मैच में तेलुगु टाइटंस की टीम नहीं कर पाई थी? तो क्या हो सकता है, देखने वाली बात है। वैसे तो तेलुगु टाइटंस में अजीत पवार ने सात पॉइंट लिए भी थे, लेकिन स्टिल बारह पॉइंट जो है शिवम पटारे ने भी निकाले थे। तो हो सकता है दोनों अच्छा करें, आ, सागर भी अच्छा करे और साथ ही साथ शिवम पटारे भी अच्छा करे। तो आप दोनों चाहो तो इकट्ठा टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये ऑलरेडी प्रूवन है, तो वो आप कर सकते हो। विनय और जो है पे आशीष नरवाल, विनय ज्यादा करेंगे रेड, आशीष थोड़े कम करेंगे। तो आप मान लो विनय और शिवम पटारे ये इक्वल अमाउंट में दोनों रेड करेंगे। इसमें थोड़े जिसका दिन ज्यादा होगा वो बेहतर करेगा, ज्यादा अच्छा होगा, वो ज्यादा थोड़े रेड ज्यादा कर सकता है। साहिल गुलिया और अयम अभिषेक, अयम अभिषेक जो है यहाँ पे लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, साहिल भी अभी तक ठीक ही किया है। तो थोड़ा विनय के आगे चैलेंज ज्यादा ज्यादा जो है पे रिस्की है, जो वो पॉइंट निकाल सकते हैं। और खास करके बोनस लाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, साहिल जल्दी बोनस नहीं दे रहे हैं और एम अभिषेक बहुत अग्रेसिव खेलते हैं, तो कहीं ना कहीं वो अगर बोनस के लिए जाएंगे भी तो टच पॉइंट्स ला सकते हैं। तो ये इनके पास वही जो मे बी हो सकता है ये बहुत अच्छा कर जाए या बहुत बुरा कर जाए, एम अभिषेक अगर आ, उन पे डिपेंड करेगा जि, जिस तरीके का उनका आज फॉर्म रहेगा, ठीक है। और सागर भी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि वो आगे से आके चेन टैकल्स बहुत ज्यादा अच्छे करते हैं, तो वो जो है ब्लॉक वगैरह कर सकते हैं।
ये सागर भी इंपॉर्टेंट होंगे अगर सागर खेले तो। अगर बस्तामी खेले तो बस्तामी ज्यादा टैकल में आते ही नहीं है। ये हमने जितने भी मैचेस में वो खेले हैं तो आप उनके स्टैट्स देखिएगा, वो बहुत ज्यादा इनिशिएट ही नहीं करते हैं टैकल, तो वो कहीं ना कहीं बच के खेलने वाले प्लेयर्स में से हैं, थोड़ा जो यहाँ पे रिलैक्स खेलते हैं। अभी देखो लेफ्ट रेडिंग ज्यादा है तमिल तलाईवास की, तो कहीं ना कहीं जो राइट कॉर्नर है राहुल सतपाल, वो बहुत एक्शन में रहने वाले हैं। एंकल होल्ड्स के लिए आज राहुल सतपाल बहुत अच्छे एंकल लेते हैं, डेफिनेटली उनके ऊपर नजर बनाए रखिएगा, अच्छा प्लेयर है, एंकल बहुत अच्छे लेता है, तो एंकल के लिए अच्छा जा सकता है। हाँ, ये सेल्फ आउट वाला जो है ज्यादा मेरे को लगता है हरियाणा के साथ जो ये पंगा रहता है, आ, उसको कहीं ना कहीं मनप्रीत भाई डिफेंस के स्पेशलिस्ट हैं, वो कर लेंगे, ठीक है, वो टीम को ठीक कर सकते हैं। राहुल सतपाल खास करके वो बैलेंस जो है उनका थोड़ा बहुत मेरे को लगता है बिगड़ा हुआ है, तो उसको सुधारना पड़ेगा, लेकिन इनके एंकल होल्ड्स अच्छे रहते हैं। तो लेफ्ट रेडिंग देखो हिमांशु नरवाल है, नरेंद्र है, हिमांशु हैं, और अगर बेंच से आते हैं अजिंक्य पवार तो वो भी हैं। तो सारी जो दुनिया भर की जो रेडिंग है वो सारी लेफ्ट रेडिंग है, जो इनकी स्ट्राइक रेडिंग है, तो लेफ्ट पे ज्यादा रेडिंग है, तो इसलिए जयदीप मेरे लिए आज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राहुल सतपाल तो अपना काम करेंगे अगर एंकल होल्ड करे तो, लेकिन जो जयदीप है वो बहुत अच्छा जो है चेन टैकल में आके इनको ब्लॉक और डैश वगैरह कर देते हैं, तो जरूर जयदीप आज बहुत ज्यादा स्पॉटलाइट में रहने वाले हैं। और मोहित खालर ऑल्सो, क्योंकि आगे से आके वो चेन टैकल कर सकते हैं, राइट। तो कॉर्नर प्लेयर भी आपके लिए लेफ्ट कॉर्नर वाला, लेफ्ट कवर के साथ साथ बैकअप ऑप्शन, जब कवर हट जाएगा तो फिर कॉर्नर जो है पे एक्शन में आ सकता है, वो चेन टैकल कर सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पे सेकंड लेयर डिफेंस इसको कहते हैं, टू लेयर डिफेंस। तो बेसिकली कवर अगर हट जाता है तो कवर के लिए चार्ज किया रेडर, तो उसके बाद कॉर्नर आके जो है वो दबोच लेता है, तो ये कर सकते हैं। लक्ष्मणन और जतिन पोगाट और इवन अगर नितिन खेलते हैं, नितिन सिंह, तो वो आपको देखने को मिलेगा, बेंच पे हैं अभी, रेस्ट ऑफ द स्क्वाड में नाम दिखेगा उनका, हो सकता है वो खेल ले। तो ये एटलीस्ट दो प्लेयर तो आपको दिख रहे हैं ना जो बेसिकली बेंच पे थे, तो उन प्लेयर्स में से अगर ये रेड करते हैं ज्यादा, इनमें से कोई भी रेड करता है तो मोहित खालर जो कि लेफ्ट कॉर्नर पे हैं और राइट कवर जो कि मोहित नांदल टीम के को कैप्टन, और साथ साथ राहुल सेतपाल, राहुल सेतपाल भी वही जो टू लेयर डिफेंस है वो कर रही है हरियाणा, तो इसलिए मैं कॉर्नर का नाम भी दोनों का लिखा हूँ, क्योंकि टू लेयर डिफेंस मैंने ज्यादा देखा है हरियाणा से, तो इसलिए आ, मैं इनका नाम डाल रहा हूँ। तो ये कुछ मैचअप्स हैं, इनको जरूर, इसको भी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लेके रखिए। ये है अभी फिलहाल के लिए मेरा ड्राफ्ट कॉम्बिनेशन जो मैं लेके चल रहा हूँ। विनय को मैंने कैप्टन रखा है, आप चाहो तो शिवम पटारे बना सकते हो, या इवन अगर आप चाहो तो विनय कैप्टन, शिवम पटारे कैप्टन, या शिवम पटारे कैप्टन और विनय वाइस कैप्टन। मेरे को हरियाणा ज्यादा स्ट्रांग लग रहा है टीम में अभी, इसीलिए इसलिए मैं उन्हीं को ज्यादा रख रहा हूँ, क्योंकि देखो मोहित नांदल छोड़ के जाने का कोई मतलब नहीं बन रहा, ऑल दो राइट रेडिंग थोड़ी कम है, लेकिन मैं उनको ही ले, ले रहा हूँ, क्योंकि वो कॉर्नर पे भी खेल के कुछ पॉइंट्स निकाल सकते हैं, सुपर टैकल सिचुएशन में भी अच्छा कर सकते हैं, वो ब्रूट फोर्स वाला प्लेयर है, तो आप इनको मिस नहीं कर सकते, सुपर टैकल्स में आ सकता है बंदा, ठीक। एक और सेकंड रीजन यह है कि यहाँ पे ज्यादा अच्छे ऑप्शंस नहीं है, आशीष है, अभिषेक है, लेकिन वही जो माइनस वाला सिनेरियो रहता है, टीम ऑल आउट हो जाए तो फिर भाई आठ आठ करके मतलब चार चार करके माइनस लगता जाएगा, तो इसीलिए मेरे को लगता है वहां पे आठ आठ प्लस भी होगा ना इनका, तो मोहित नांदल मेरे को इसीलिए ज्यादा टीम में रखने थे क्योंकि मैं हरियाणा फेवर्ड बना रहा हूँ, राइट, तो इसलिए मैंने रखा है। सीवीसी ऑप्शन आप देखो, मैं बोल रहा हूँ पटारे और विनय में से आप चाहो तो बैलेंस करके चल सकते हो। मैं अभी थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ जयदीप के ऊपर, ये अननेसेसरी रिस्क है। आप अगर ऐसा सोचते हो तो आप जो यहाँ पे शिवम पटारे के साथ बिल्कुल सेफली वाइस कैप्टन जा सकते हो। राहुल सेतपाल को रखा है, जैसे बोला एक्शन में ज्यादा रहेंगे तो इसलिए मैंने उनको रखा है। साहिल खेल रहे हैं तो मैं साहिल को रख रहा हूँ। अभी अगर सागर खेलते हैं तो मोस्ट लाइकली मैं सागर के साथ जा सकता हूँ, तो ये चेंज हो सकता है, मैं थोड़ा बहुत कर लूँ। या हिमांशु अगर लेना चाहते हो तो हिमांशु जो ऑलराउंडर सेक्शन में है उनको भी आप ले सकते हो, थोड़ी बहुत डिफेंस ऑफेंस सब कुछ कर सकते हैं। तो ये फिलहाल मेरा ड्राफ्ट कॉम्बिनेशन है, जो फाइनल कॉम्बिनेशन होगा वो आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से पहुंच सकते हैं, या आप मान लो सर्च करके भी ज्वाइन करना चाहें तो सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर देना और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर प्रेस करना। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then this is TheVolleyGeek signing off.